हेलो एवरीवन, मैं shreyas badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम ancient history of India से लेक्चर नंबर बत्तीस पे डिस्कशन करने वाले हैं, जो कि Mauryan Period से है, और इसमें हम अशोक जो रूलर थे फ्रॉम Mauryan Period उनके बारे में स्टडी करेंगे। जिन लोगों ने मेरे प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे Mauryan Period के प्रीवियस दो लेक्चर्स, वो उन्हें देख ले ताकि आपको ये लेक्चर समझने में और भी आसानी जाए। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Go make your life the one you have always wanted, knowing you have the power to make it happen. If you have any doubt, you can ask me on Instagram. This is my Instagram I D. This is my Facebook page. This is my Telegram channel and this is my YouTube channel. So Ashok जो थे ये काफ़ी एक फेमस रूलर माने जाते हैं पूरे इंडिया में। ये भी एक ग्रेट एम्परर में से एक माने जाते हैं इंडिया के जितने भी रह के गए हैं अब तक। तो अशोक ये बहुत ग्रेट रूलर रह चुके हैं जो कि Mauryan Period से थे, नौ mauryan empire या डायनेस्टी से थे। अगर हम देखते हैं अशोक के वक्त तो देखेंगे कितना बड़ा इंडिया यहाँ पे अशोक के अंडर आया था। नहीं, अशोक ने काफ़ी सारा रीजन अपने अंडर लिया था, तो इतना बड़ा ये मौर्यन डायनेस्टी था अशोक के टाइम पे। सो आइए हम अशोक जो है उनका मोस्ट एक्सेप्टेड जो डेट है उनके रूल की वो देख लेते हैं। सो, अशोक की मोस्ट एक्सेप्टेड डेट जो मानी जाती है वो है टू सेवेंटी थ्री बी सी से टू थर्टी टू बी सी तक, ये मोस्ट एक्सेप्टेड डेट है। टू थर्टी टू बी सी में इनकी डेथ हो गई थी अशोक की, वो अपने डेथ तक अपना रूल संभालते रहे जो अशोक थे वो। सो, यहाँ मैं आपको ये बता दूं कि आपको ये ईयर्स पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते, बट याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अशोक के बारे में आपको क्वेश्चन आने के बहुत चांसेस होते हैं क्योंकि ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूलर रहे हैं ancient history में। सो, हम सबसे पहले अशोक की अर्ली लाइफ देख लेते हैं, पहले उनकी लाइफ किस तरह से थी, यहाँ से हम शुरुआत करते हैं अशोक के। सो अर्ली लाइफ में सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि अशोक जो थे ये मौर्यन एम्परर जो थे बिंदुसार उनके बेटे थे। जैसे कि हम बिंदुसार को ऑलरेडी पिछले लेक्चर में स्टडी कर चुके हैं, जो बिंदुसार थे ये इनके बेटे थे अशोक। अब ये सिर्फ एक ही बेटे नहीं थे बिंदुसार के, बिंदुसार के सबसे बड़े बेटे नहीं थे अशोक, तो ये भी हम आगे पढ़ने वाले हैं। बट आपको ये बता दूं कि जो अशोक थे अलग अलग नाम से जाने जाते थे, जैसे कि देवनमपिया, देवनमपिया या देवनमप्रिया यानी होता है बिलव्ड, है ना, बिलव्ड ऑफ the Gods, यानी गॉड का सबसे चाहता इन, चहेता इंसान। उसके साथ साथ प्रियदर्शी या फिर प्रियदर्शी या फिर प्रियदर्शिनी, प्रियदर्शिनी संस्कृत में कहा जाता है, प्रियदर्शी ये पाली में कहा जाता है। ये नाम से भी अशोक जाने जाते थे। यानी अगर हम ये देखेंगे तो प्रियदर्शी जो है जो कि पाली में कहा जाता है, इसका मतलब होता है जो सबके साथ बहुत अच्छे से रहता है, बहुत काइंडली रहता है सबके साथ, ऐसा इंसान। और उसके अलावा मैं आपको ये बता दूं, जब अशोक का जो नाम यहाँ पे आपको दिखता है अशोक, ये ऐसा कहा जाता है कि इनका नाम अशोक इसीलिए पड़ा है क्योंकि जब इनको इनके जो मदर थी उनका उनको जब अशोक हुए यानी अशोक का जब बर्थ हुआ तो उन्होंने कहा कि मैं शोक से मुक्त हो गई, अब मैं अशोक हो गया हूँ। तो इसलिए अशोक होने के कारण उनका नाम अशोक ही रख दिया गया था, ऐसा भी काफ़ी जगह कहा जाता है। सो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है जो मुझे मिली है तो मैंने आप में शेयर किया। ये एग्जाम में तो नहीं आएगी बट ऐसी आपको पता रहे इसीलिए। उसके साथ साथ बुद्धिस्ट ट्रेडिशन में ऐसा कहा गया है कि वो बहुत क्रूएल थे अपने अर्ली लाइफ में। अशोक जो थे वो, आप जानते हैं कि अशोक अपने बाद की जो लाइफ थी उसमें बहुत शांत एक इंसान बन चुके थे। उन्होंने बुद्धिज़्म अपनाया था, बट पहले वो बहुत क्रूएल हुआ करते थे। इतने क्रूएल कि उन्होंने अपने निन्यानवे भाइयों को मारा था उस राज्य सिंहासन पे बैठने के लिए, क्योंकि ये एल्डेस्ट ब्रदर, एल्डेस्ट सन नहीं थे। तो एल्डर जो सबसे एल्डेस्ट सन होगा उसी को किंगडम मिलेगा। तो इस चीज़ के चलते अशोक पावरफुल थे, तो अशोक ने अटैक किए और पूरे लोगों को मार के उनको ये किंगडम हासिल हुआ था। उसके साथ साथ अशोक का जो किंगडम था ये बहुत बड़ा था। अगर हम देखेंगे उसका स्ट्रेच तो अफगानिस्तान वेस्ट में आते तो अफगानिस्तान से लेके तो ईस्ट में बांग्लादेश तक, उसके साथ साथ ऑलमोस्ट पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट कवर किया गया था, सिर्फ एक्सट्रीम साउथ को छोड़ के, जिसमें केरला और तमिलनाडु आ सकता है और आप कह सकते हैं कि मॉडर्न डे श्रीलंका आता है। उस टाइम पे श्रीलंका को सेलॉन कहा जाता था। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए बहुत बड़ा वास्ट किंगडम है ये, यानी आप देख सकते हैं मैंने अभी जो आपको स्ट्रेच बताया वो यहाँ। सो अशोक ने बहुत बड़ा किंगडम यहाँ पे सेटअप किया था, तो उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है एक mauryan empire को बहुत आगे बढ़ाने में। उसके बाद हम देखते हैं कि राइज टू पावर, वो पावर में किस तरह से आए अशोक। अशोक सबसे पहले ये बता चुका हूँ मैं कि वो सबसे बड़े बेटे नहीं थे बिंदुसार के, उसी के कारण he was not heir presumptive, यानी वो आ, अगले राजा बनेंगे ऐसा ज़रूरी नहीं था, क्योंकि एल्डेस्ट सन को बनाया जाता है। सो अशोक जो बिंदुसार है उनको यही लगता था कि उनका जो बेटा है सुशीमा ये बनना चाहिए अगला किंग मेरे बाद, है ना। तो वो उन्होंने उनका नाम बता दिया था कि सुशीमा जो है वो बनेगा अगला किंग। बट अशोक जो थे ये अपने पूरे बेटों को कहीं ना कहीं गवर्नर करके रखते थे ताकि वो ट्रेंड हो जाए अच्छे से। तो अशोक जब बिंदुसार थे तब गवर्नर हुआ करते थे उज्जैन के। यहाँ पे आपको दिख रहा है उज्जैन, उज्जैन के वो गवर्नर हुआ करते थे और वहाँ से अशोक के पास बहुत सारी स्किल्स थी। अशोक बहुत कुछ सीख चुके थे। He was trained in military and weapons, है ना। तो बहुत सारी स्किल्स थी, मिलिट्री में बहुत ट्रेंड थे, उसके साथ साथ वेपन्स बहुत अच्छे से चलाना जानते थे और अगर हम देखते हैं तो एडमिनिस्ट्रेटर भी बहुत अच्छे थे। सो, इस चीज़ के कारण तो वो गवर्नर उज्जैन के बने ही थे। बट और यहाँ पे पावरफुल थे तो उन्होंने अपने भाइयों को तो इजीली हरा ही दिया। But when he became the king he was said to be bad tempered, है ना। तो ऐसा भी कहा जाता है जब वो राजा बने तो बहुत गुस्से वाले इंसान थे, बहुत रुथलेस थे और बहुत क्रूएल इंसान थे अशोक जब राजा बनते। तो आप अगर उनके एंड वाला जो एज था उसमें उनको देखोगे तो आपको ऐसा बिल्कुल नहीं लगेगा उनको देख के कि इस तरह के वो हुआ भी करते होंगे कभी। ऐसा भी कहा जाता है कि उन्होंने टॉर्चर करने के लिए एक चेम्बर भी बनाया था जहाँ पे वो प्रिजनर्स जो होते हैं, जिनको जिन लोगों को बंदी बनाते थे उनको टॉर्चर कर कर के मारते थे। तो इतने ज़्यादा क्रूएल अशोक हुआ करते थे, तो उनको कहीं कहीं पे चंडा अशोक भी कहा गया है। चंडा अशोक यानी क्रूएल अशोक, बहुत ज़्यादा क्रूएल हुआ करते थे अशोक, ऐसा भी माना जाता है। उसके बाद वो जब किंग बन जाते, वंस he became king, उन्होंने अपना एम्पायर एक्सपांड करना शुरू किया कॉन्क्वेस्ट से, युद्ध करते थे, वॉर करते थे और एम्पायर और अलग-अलग नई-नई जगह जीत के लाते थे और जीत के वो अपने जो एम्पायर उसमें ऐड करते जाते थे। ऐसा भी कहा जाता है कि उनके उन्होंने अपने नाइन्थ ईयर में, उनके पीरियड नाइन्थ ईयर के रूल में, यानी उन्होंने काफ़ी साल रूल किया, उसमें जब नौवां साल था उनका रूल का, उसमें उन्होंने वॉर किया था कलिंगा के ऊपर। और कलिंगा जो है ये आता है आज उड़ीसा जहाँ पे है वहाँ पे उस टाइम पे कलिंगा हुआ करता था। उन्होंने कलिंगा पे अटैक किया था और जब वो कलिंगा पे अटैक करते हैं, मैप में आप यहाँ पे यहाँ पे कलिंगा दिया नहीं है बट आप देख सकते हैं यहाँ पे। सो, यहाँ कलिंगा हुआ करता था और कलिंगा पे उन्होंने अटैक किया था। वो उनका कहा जाता है कि लाइफ का एक टर्निंग पॉइंट बना कलिंगा का वॉर। अब कलिंगा का वॉर ऐसा क्या वॉर था जिसमें अशोक के लिए बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट आ गया था अपने लाइफ में, उनको ये देखना पड़ा कि ये क्रुएल्टी या फिर ये वॉर से कुछ नहीं होगा। तो देखते हैं इम्पैक्ट ऑफ कलिंगा war क्या हुआ था अशोक पे। So impact of Kalinga war की अगर हम बात करें तो बैटल जो था वो कलिंगा नाम के जो जगह है वहाँ का जो वहाँ के जो रूलर थे उनके साथ लड़ा गया था in year two sixty one B C. Two sixty one B C में लड़ा गया था और वो अशोक ने ही अटैक किया था। अशोक जो एक्सपांड कर रहे थे किंगडम, उसमें कलिंगा नाम की भी जगह आ गई थी, उस, उसको भी अपने किंगडम में वो इंक्लूड करा लेना चाहते थे, इसलिए अशोक ने कलिंगा पे अटैक कर दिया। कलिंगा पे अटैक करने के बाद उन्होंने कलिंगा को हरा भी दिया। कलिंगा को हराने के बाद पूरी शहर जो है कलिंगा, उसको उन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया। और ऐसा माना जाता है कि more than thousand people, hundred thousand people, hundred thousand लोगों से ज़्यादा लोगों को यहाँ पे मार दिया गया था इस वॉर में। और ये जो वॉर का हॉरर था, ये जो चीज़ हुई थी, ये बहुत डरावनी एक चीज़ थी। इतने लोगों को मारना, शहर का शहर डिस्ट्रॉय कर देना, ये अशोक को डिस्टर्ब करने लगी। अशोक बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गए और अशोक ने ये सोचा कि ये जो मैं कर रहा हूँ, ये लोगों को जो मार मारा जा रहा है युद्ध में, युद्ध लड़के कुछ किसी को हासिल नहीं होने वाला है, ये वॉयलेंस बहुत ही ख़राब है। और यही चीज़ों के कारण उन्होंने ये डिसाइड किया कि मैं वॉयलेंस करना छोड़ दूंगा अपनी पूरी ज़िंदगी में। और ऐसा रिलीजन उन्होंने अपनाया जिसमें वॉयलेंस नहीं करना ही बताया हुआ है, और वो रिलीजन था बुद्धिज़्म। बुद्धिज़्म को अशोक ने अपना लिया। अशोक अपने एंड का जो उनका रूल चल रहा था उसमें वो बुद्धिस्ट बन गए। बुद्धिस्ट बनने के बाद उन्होंने कभी वॉयलेंस नहीं करने का सोच लिया था। अशोक का जो थर्टींथ रॉक एडिक्ट है, रॉक एडिक्ट जो होते हैं अशोक के, वो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ पहले भी। इस तरह के रॉक एडिक्ट हुआ करते हैं अशोक के, वो रॉक्स पे कुछ कुछ लिखा करते थे, पत्थरों पे, वो उनके रॉक एडिक्ट्स बनते हैं, उस पर जो भी इन लोगों तक जो भी चीज़ें पहुंचानी है वो लिखी जाती थी। सो ऑर्डर्स और ये सब चीज़ें, रूल्स और ये सब। सो यहाँ अगर हम देखेंगे थर्टींथ रॉक एडिक्ट है जिसमें kalinga war का डिस्क्रिप्शन हमें मिला है, बट kalinga war बहुत ज़्यादा क्लियरली कहीं भी हमें मेंशन किया हुआ नहीं दिख रहा है कि कौन वहाँ पे रूलर था और क्या था, ये हिस्ट्री में कहीं से भी हमें पता नहीं चलता है। सो kalinga war पे उन्होंने अटैक किया था और उनकी लाइफ वहाँ से चेंज हुई थी, ये तो हमको ज़रूर पता चलता है ये अशोक के थर्टींथ रॉक एडिक्ट से।
अब ये यहाँ पे एक चीज़ और होती है कि उन्होंने क्या किया kalinga war के बाद। अब ये हम देख रहे हैं कि उन्होंने वायलेंस नहीं करने की ठान ली थी, इसका मतलब उन्होंने जो उनकी पॉलिसी थी फिजिकल ऑक्यूपेशन वाली, फिजिकल ऑक्यूपेशन को हम क्या कह सकते हैं? ओके, सो फिजिकल ऑक्यूपेशन यानी वही कि खुद जाके लड़ाइयाँ करो, लोगों को मारो और ऑक्यूपाई कर लो उस एरिया को। ये उन्होंने करना छोड़ दिया था और उन्होंने जो अपनाया था वो था कल्चरल कॉन्क्वेस्ट, यानी कहीं ना कहीं धर्म के आधार पे शांति से आप कोई की कोई भी एरिया को हासिल कर सकते हो। सो, ये चीज़ उन्होंने उन, उन्होंने यहाँ पे छोड़ दी थी फिजिकल ऑक्यूपेशन वाला, और ये अपना ली थी कल्चरल कॉन्क्वेस्ट। और यहाँ पे इसीलिए उनको लिखा जाता है ऐसा कि बेरी घोष, बेरी घोष से अब वो धम्म घोष बन गए थे। बेरी घोष यानी और धम्म घोष यानी हम ये कह सकते हैं कि ड्रम को बीट करना, इसको घोष कहा जाता है, बेरी घोष। तो बीट ऑफ ड्रम जो होता है वो तो एक तरह से अगर हम देखें तो बेरी घोष यानी एक तरह से वॉयलेंस करके, धम्म घोष यानी धम्म धर्म के आधार से किसी को जीतना और वॉर करके नहीं। सो वो बेरी घोष से अभी धम्म घोष बन चुके थे अशोक। ऐसा बहुत बड़ा एक टर्निंग पॉइंट उनके लाइफ में आ गया था, क्योंकि यहाँ पे वो बहुत डिस्टर्ब हो चुके थे। ये होने के बाद उनको धर्म अशोक नाम से जाने लगा जाना जाने लगा, यानी पायस अशोक। अगर हम देखते थे एक पवित्र अशोक बन चुके थे वो चंड अशोक से। चंड अशोक यानी वो क्रूएल थे पहले, क्रूएल से अब वो बहुत शांत और एक बहुत ही पवित्र इंसान की तरह वो बन चुके थे। और अगर हम देखेंगे तो जब ये कन्वर्ट हो जाते हैं बुद्धिज्म में तो मोगलीपुत्त तीसा जो है ये बुद्धिस्ट मॉन्क थे उस टाइम पे, उनके मेंटर बन जाते हैं अशोक के, अशोक के टीचर मेंटर बन जाते हैं यहाँ पे जो मोगलीपुत्त तीसा थे वो। उसके साथ आपको ये बता दूं कि अशोक जो थे उन्होंने थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल भी ऑर्गेनाइज किया था। ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ बुद्धिज्म में के लेक्चर्स में। तो थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल उन्होंने पाटलिपुत्र में रखा था टू फिफ्टी बी सी में अंडर मोगलीपुत्त तीसा's प्रेसिडेंसी, मैंने ये भी कहा था। और इसके चेयरमैन थे मोगलीपुत्त तीसा। सो ये चीज़ें यहाँ पे हम ऑलरेडी बुद्धिज्म में भी देख चुके हैं, बट ये अशोक के इसमें भी हमको स्टडी करना जरूरी था। उसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि अशोक जो है ये अगर हम देख रहे हैं कि पेसिफिस्ट, पेसिफिस्ट का मीनिंग होता है पीस, जो पीस के थ्रू सब चीज़ें जीतना चाहता है वो पेसिफिस्ट होता है। सो वो पूरे कंप्लीट एक्सट्रीम पेसिफिस्ट भी नहीं थे, हालांकि वो वॉर नहीं करते थे, उन्होंने छोड़ दिया था कलिंगा के बाद, बट कलिंगा का जो वायलेंस करके उन्होंने कलिंगा को जीता था उसको भी उन्होंने रिटेन किया था, है ना। तो वो कंडीशन देख के ही काम करते थे, तो उन्होंने कलिंगा जो है उसको रिटेन किया था, यानी अपने पास ही रखा था, अपने टेरिटरी में उस एम्पायर को उन्होंने इंक्लूड करा लिया था। ऐसा नहीं हुआ कि उन्होंने वायलेंस किया तो उन्होंने वो जो कलिंगा था वो जिन लोगों का था उनको वापस कर दिया, ऐसा नहीं है। इतने भी एक्सट्रीम पेसिफिस्ट नहीं थे वो, बट पेसिफिस्ट थे। कलिंगा के बाद उन्होंने वॉर नहीं किए। सो ये एक बहुत ही पॉजिटिव बात थी अशोक के लिए। तो अशोक यहाँ पे धर्म के आधार से सब जीतना चाहते थे। अगर हम देखते हैं तो अशोक ने सब चीज़ें छोड़ दी थी कलिंगा के वॉर के वक्त। तो ये धर्म था क्या? सो यहाँ ये पढ़ना जरूरी है कि अशोक का धम्म क्या था।
अशोक का जो धम्म था या अशोक का जो धर्म था जो उन्होंने अपनाया था वो ये था कि अशोक ने एक पैटर्नल किंगशिप लाई थी, यानी जो किंग होता है वो पूरे अपने प्रजा का एक तरह से पिता होता है और बाकी जो भी है वो उसके बेटे होते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो ये पूरे जितने भी लोग रहते हैं उस किंगडम में वो आपके बेटे हो जाएंगे उस किंग के। ऐसा किंग ने समझ के चलना चाहिए और उनका उसी तरह ख्याल रखना चाहिए जैसे अपने बेटे बेटियों का रखा जाता है, बच्चों का रखा जाता है। सो, ये एक यहाँ ऐसा माना गया था। और ये भी कहा जाता है कि it is king's duty to look after welfare of the subject, है ना। तो कल्याण करना, हर बार अपने प्रजा का कल्याण करना, ये एक ही ड्यूटी है, ये एक ही कर्तव्य है उस राजा का। अब हम ये भी देखते हैं कि थ्रू his edict, जो भी चीज़ें उन्होंने पत्थर पे लिखी है उससे ये भी पता चलता है कि everybody should should serve parents. So जो आपके पेरेंट्स हैं उनको आपने आ, उन, उनकी हमेशा सेवा करनी चाहिए, ऐसा भी कहते थे। अपने टीचर्स की सेवा करनी चाहिए, उनको बहुत रेस्पेक्ट करना चाहिए और अहिंसा और ट्रूथफुलनेस को आपने हर बार फॉलो करना चाहिए। Practices of ahimsa and truthfulness. अहिंसा यानी आप नॉन वायलेंस कह सकते हैं और सत्य यानी ट्रूथफुलनेस कह सकते हैं। ये चीज़ें भी अशोक ने कही है अपने धम्म में। उसके साथ उन्होंने ये भी कहा है कि he asked everyone to avoid animal slaughter and sacrifice. उन्होंने ये भी कहा था कि पशु पक्षियों को मार मारना बुरी बुरी बात है और आपको पशु पक्षियों को मारना नहीं है और उनको उनकी बलि नहीं चढ़ाना है, ये सब आपने अवॉइड करना चाहिए। ये भी अशोक का धम्म बनता है। उसके बाद मैं आपको ये भी बता दूं, he expounded human treatment of animals, है ना। तो एनिमल्स के साथ जो भी ट्रीटमेंट होगी वो बहुत अच्छे से होनी चाहिए, ये भी उन्होंने कहा था। एनिमल्स के साथ साथ जो सर्वेंट्स होते हैं आपके यहाँ पे, जो भी नौकर होंगे, उनकी भी आपने बहुत अच्छे से ट्रीट करना चाहिए, उन्हें भी बहुत रेस्पेक्टफुली। और प्रिजनर्स, जो लोगों को आप बंदी बनाते हो, उनको भी ट्रीटमेंट बहुत अच्छी मिलनी चाहिए, एक इंसानियत से मिलनी चाहिए। यही अशोक का धम्म था। अशोक ने ये भी कहा था कि ठीक है मैं तो बुद्धिस्ट बन गया हूँ, बट ऐसा नहीं है कि मेरे राज्य में बाकी रिलीजन को जगह नहीं है। जी हाँ, अशोक ने बाकी रिलीजन को जगह दी थी, हर रिलीजन को टॉलरेंस उन्होंने दिखाया था हर रिलीजन के तरफ अपना, और सभी रिलीजन को उन्होंने सपोर्ट भी किया था। सो ये ज़रूरी नहीं था कि आ, अशोक अगर बुद्धिस्ट बनते हैं तो सभी लोगों ने बुद्धिज़्म अपनाना है। और आपको ये भी मैं बता दूं कि देखिए अशोक बुद्धिज़्म में ये लिखा है कि आपका एम है निर्वाण हासिल करना, जबकि अशोक ने कहा था कि आपका एम होगा कि आपको हेवन में जाना है, स्वर्ग हासिल करना है। सो कहीं ना कहीं बुद्धिज़्म पूरी तरह से होगा ऐसा नहीं, बाकी रिलीजन भी थे, ये हमको इस स्टेटमेंट से समझता है। जैसे कि आपके ये चीज़ें, ये चीज़ जो मैंने अभी आपको बताई आपके एन सी ई आर टी में दी हुई है। अब मैं आपको ये बता दूं कि he sought conquest through Dhamma and not war. अब धम्म के थ्रू कॉन्क्वेस्ट करना है, धम्म के थ्रू एरियाज को जीतना है, तो धम्म के थ्रू कैसे जीता जाएगा? सो, आपने जो भी धम्म बताई है, अभी अलग अलग रीजन्स में जाना और वहाँ के लोगों को इसके बारे में इंफॉर्मेशन देना, वहाँ के रूलर को, अगर वो ये चीज़ें अपनाना चाहते हैं तो वो आपके किंगडम्स के साथ जुड़ जाएंगे। इस तरह से आपका किंगडम बढ़ता जाएगा। वॉर करके नहीं तो धम्म के थ्रू आपको बढ़ाना है। इस तरह से अशोक ने एक आइडिया लाई थी।
अब मैं आपको ये भी बता दूं कि ये धम्म के जो भी प्रपोगेट करना था धम्म को, उसके लिए उन्होंने एक ऑफिसर रखे थे जिनका नाम था धम्म महामत्रा। धम्म महामत्रा उन्होंने रखे थे ताकि धम्म जो है उसको अलग-अलग लोगों तक पहुंचाया जाए। अब मैं आपको ये दूसरी चीज़ ये बता देता हूँ कि अशोक धम्म के थ्रू एरिया जीतना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने मिशनरीज भी भेजी थी अलग-अलग किंगडम्स में। ऐसा माना जाता है कि चोलाज और पांड्याज जो उनके वक्त रूल करते थे, उनके उनके एरियाज में भी उन्होंने मिशनरीज भेजी थी ताकि उनको अपना धम्म बता सके। कुछ जो ग्रीक्स है वहाँ पे भी भेजी थी, जैसा हम देख सकते हैं ग्रीक स्टेट्स, ग्रीक स्टेट्स कुछ कुछ हुआ करते थे, जैसे कि एंटीओकस सेकंड जो थे ये सीरिया पे राज्य करते थे, सीरिया में भेजा गया था। फिलाडेफोस फिलाडेफोस जो है टोलमी सेकंड ये इजिप्ट में रूल करते थे, यहाँ पे भी भेजा था। उसके साथ साथ एंटीगोनस जो है ये मैसेडोनिया में रूल कर, तो मैसेडोनिया में भी भेजा गया था। और अलेक्जेंडर फर्स्ट जो है, ये अलेक्जेंडर वो नहीं है, ये अलेक्जेंडर अलग है। तो ये अलेक्जेंडर फर्स्ट जो है जो एपिरस पे रूल करते थे वहाँ पे भी मिशनरी भेजी गई थी, ऐसा कहीं कहीं सोर्सेस से हमें पता चलता है। इवन उन्होंने सेलॉन में भी भेजी थी जो कि आज श्रीलंका नाम से जाना जाता है। ब्रह्मा बर्मा में भी भेजी थी जो आज म्यांमार नाम से जाना जाता है। बर्मा को बर्मा बर्मा उसके साथ साथ साउथ ईस्ट एशिया में भी उन्होंने मिशनरीज भेजी थी। तो ये इतनी सारी मिशनरीज वो भेजते तो थे। तो इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि उनके जो बेटे थे जैसे कि महेंद्र हो गए या फिर उनकी जो डॉटर हो गई संगमित्र हो गए, उनको उन्होंने श्रीलंका भी भेजा था। श्रीलंका में उनको खुद भेजा था ताकि उनके आइडिया जो है ये प्रपोगेट कर सके। ये भी चीज़ें यहाँ पे देखी गई है। और उसके साथ साथ उनके जो एडिक्ट्स है वो जो लिखे जाते थे, मैं आपको ये बता दूँ एडिक्ट्स जो लिखे गए हैं ये ऑलरेडी मैं वैसे आपको बता चुका हूँ एडिक्ट्स के बारे में, फिर भी अब अशोक की बात कर रहे हैं इसलिए मैं आपको ये बता ही देता हूँ। सो ये एडिक्ट हमेशा पाली लैंग्वेज में लिखे जाते थे। अब देखिए पाली लैंग्वेज में लिखे जा रहे हैं और प्राकृत में लिखे जा रहे हैं और स्क्रिप्ट जो यूज़ होती थी वो ब्राह्मी स्क्रिप्ट थी। ये सब चीज़ें मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, अभी सिर्फ एक फैक्ट करके आपको बता रहा हूँ। तो कहीं कहीं पे खरोस्ती में भी लिखे गए या अरमाइक स्क्रिप्ट में भी लिखे गए हैं, अब कहीं कहीं पे ग्रीक में भी लिखे गए। तो लैंग्वेज जो है लिखने की, ये जो पत्थर थे उस पर लिखने की लैंग्वेज है उसके लोकेशन पे डिपेंड करती थी। जो लोकेशन के हिसाब से, यानी उस लोकेशन के जो लोग हैं अगर जो भी लैंग्वेज वो ईजिली समझ पाते हैं उसमें अशोक जो है वो अपने एडिक्ट्स पे लिखा करते थे। सो इस तरह से अशोक जो है ये बहुत ही एक बहुत ही बड़े और बहुत ही ग्रेट रूलर हमें पता चलते हैं Mauryan Period के, और इन पे क्वेश्चन आने के चांस सबसे ज़्यादा बनते हैं। सो ये थे अशोक जिनको अभी हमने स्टडी किया। आगे के लेक्चर में हम कुछ लेटर जो रूलर्स रहे अशोक के बाद उनको भी हम स्टडी करेंगे और उसके आगे हम एडमिनिस्ट्रेशन और ये सब भी स्टडी करने वाले हैं मौर्यंस के बारे में। सो, अगर आपको मेरे लेक्चर्स पसंद आते हैं तो इन्हें लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे यूट्यूब चैनल को। उसके साथ साथ फॉलो और लाइक भी कर सकते हैं मेरे फेसबुक पेजेस पे। और अपडेट्स चाहते हैं तो shreyas badiye, shreyas badiye इंटरप्रिटेशन। मेरे साथ कनेक्टेड रहना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे आ, मेरे बारे में आप जानकारी ले, ले सकते हैं। shreyas badiye the peace lover, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। Shreyas Badiye at the rate Gmail dot com पे आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। सो, इसी तरह हम अगले लेक्चर में मिलेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और आपका दिन।